मद्यप्रदीश के शोपूर में बस ड्राइवर के लापरवाही के चुलते बड़ा हादसा हो गया राजस्थान के केला देवी मंदिर से दर्शन कर यात्री बस से विजयपूर की और आ रहे थे तब ही शोपूर जिले में उफनते नाले में बस पलट गई जिनने बस के कांश तोड़ कर जैसे तैसे यात्रियों को बहार निकाला गया हदसा जिला शोपूर के विजयपूरा धाना शेत्र के उमपचा गाउं के पास का है यहां बरसाती नाला बारिश के कारण उफान पर था पुलिया के उपर से पानी बह रहा था शनिवार को सबलगर से विजयपूरा ज्वारही बस वहां से गुजर रही थी पानी होने के कारण यात्रियों ने बस चालक को रुकने का भी कहा परशालक ने बस पुलिया से निकालने की कोशिश की और थोड़ी दूर जाकर बस नाले में पलट गई बस में पचास यात्री सवार थे हाच्चे के बाद चीक पुकार मच गई लोगों ने खिड़किया तोड अपनी जान बचाई शुक्र था कि नाले में इतना पानी नहीं था कि बस पूरी डूबे इसलिए जान माल का नुकसान नहीं हुआ है बस में पचास यात्री सवार थे हाच्चे के बाद चीक पुकार मच गई कुछ यात्री खिड़किया तोड कर बाहर आ गए 20 लोग घायल बताए गई है गईल यात्रियों को विच्वे पूरस सामुताइक स्वास्त केंद्र पर भरती कराया गया जो यात्री थे उनका बताना था कि सायट ड्राइवर नसे में था संभबत उसी गलती से पल्टी है और जो बस पल्टी थी उसके लिए बस में जो लगबक 40 यात्री होंगे संख्या एक्जक्ट हम लोगों को मालूम नहीं लेकिन लगबक 40 यात्री होंगे उसमें जो गायल थे लगबक 10-15 लोग उनको अस्पताल में हम लोग ले आएं इलाज के लिए बस किस प्रकार से पानी के अंदर चली गई थी दारूपी के चला रहा रहा था हुआ तो फिर आप बस में से बाहर कैसे आए बाहर तो बिन्न गाम बाले निकारे सीशा पोर पोर के तो तो बस पानी के अंदर कैसे चली गई एक तरब को चली गई वह बावाज देरे मां सब इनने सुनी नहीं वह द्रावन नहीं तो फिर आप बस से बाहर कैसे निकल जाएंगे शीचा टोर के नू निकारे गाम बारे आदमिने अच्छे गाम बाले आदमियों की शाहिता से आप बाहर आखे पेट मसीन दगी गई मसीन बैठेशन लेटेशन का रहे हैं इतना इतना पन अन्य यह बसरे बहाँ देखे यह एए ठीज थे मसले से नदीवें चली पंटे गई शोबस नंदी में उसे थी नदी में शो रिखेम तो बिन ने परका यह थे विनने तब नहीं रहे श्योपूर से खरवेंद्र शर्मा की रिपोर्ट